आप सभी का स्वागत है My Gadget experience में। दोस्तों, इस चैनल में बहुत सारे projector रिव्यू किए हैं जो घर के सीलिंग और दीवार पर माउंट करके यूज करने के लिए बहुत अच्छे हैं, लेकिन इस बार एक अलग तरह के projector ट्राई करेंगे। इस वीडियो में एक छोटे साइज के Portable projector की unboxing और रिव्यू करेंगे और अंत में इस projector के बारे में मैं अपना पर्सनल व्यू भी रखूंगा, क्योंकि यह projector मुझे बहुत पसंद आया है। इस projector को मैंने banggood dot com से सोलह हजार रुपये में खरीदा है। यह projector है Blitzwolf BW-VT1 Portable DLP Projector। यह मुझे इस तरह के पैकेट में मिला है। ऑर्डर करने के बाद करीब 20 दिन में मुझे मिल गया था। पैकेट के अंदर ओरिजिनल बॉक्स है। Blitzwolf ब्रांड की पैकेजिंग बहुत अच्छी होती है। बॉक्स के अंदर projector रखी हुई है। इसके साथ यूजर मैनुअल के पैकेट दिए हैं और नीचे दो बॉक्स है। बड़े बॉक्स के अंदर एक HDMI cable, छोटा वाला ट्राइपॉड और एक चार्जिंग एडाप्टर मिलता है। छोटे बॉक्स के अंदर रिमोट कंट्रोलर है और साथ में एक यूजर मैनुअल भी है। इन सभी एक्सेसरीज की क्वालिटी बहुत अच्छी है। फिजिकली देखें तो यह ब्लैक कलर का
450 ग्राम का Portable DLP projector
बिल्कुल हथेली में फिट हो जा रहा है। इस फोन के साइज के साथ कंपेयर कर सकते हैं। इसकी बॉडी प्लास्टिक की है लेकिन मजबूत है। Projector के सामने छोटा सा लेंस है, उसी के बगल में एयर वेंट है। टॉप सरफेस ग्लॉसी है जिसमें Blitzwolf की ब्रांडिंग है और यह एक smart projector भी है। इसी ब्लैक सरफेस में कंट्रोल करने के लिए टच पैनल भी है और अलग-अलग जगह टच पॉइंट्स दिए हैं। राइट साइड में एक पावर बटन दिए हैं, उसी के बगल में फोकस करने के लिए पिनियन या छोटा सा व्हील दिए हैं। एयर इनलेट भी यहीं पर है। लेफ्ट साइड में एक 3 वाट का स्पीकर है। सबसे पीछे सारे Connectivity पोर्ट्स दिए हैं। एक USB 3.0, एक USB 2.0 port, एक ऑक्स पोर्ट या हेडफोन जैक, एक HDMI port, power के लिए एक DC इनपुट पोर्ट और दो LED इंडिकेटर दिए हैं। सबसे नीचे टेबल माउंटिंग के लिए 4 रबराइज्ड फुट मिल जाएंगे। ट्राइपॉड में माउंट करने के लिए भी बीच में एक ट्राइपॉड के लिए पोर्ट दिए हैं। नीचे एक कूलिंग फैन भी है और जरूरी इंफॉर्मेशन भी नीचे ही दिए हैं। तो यह projector अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है। इसके साथ एल्यूमिनियम का ट्राइपॉड भी काफी अच्छा है और इसकी हाइट को एक्सटेंड कर सकते हैं। यूजर मैनुअल में दिए specification के अनुसार इस DLP projector में 0.20 इंच के DMD चिप लगे हैं। इसका नेटिव रिजोल्यूशन 854x480p है और फुल HD 1080p को सपोर्ट करता है। Contrast ratio 1000:1, 200 ANSI lumens brightness, colour gamut 120% NTSC।
एलईडी लाइट लाइफ 10,000 घंटे, मैक्सिमम 8 मीटर की दूरी से 300 इंच का इमेज प्रोजेक्ट करता है। इसमें quad core Cortex A fifty three one point three gigahertz processor, दो जीबी रैम और सोलह जीबी इंटरनल मेमोरी है और इसमें एंड्रॉयड वर्जन 9.0 है। डुअल बैंड वाईफाई, ब्लूटूथ, 3 वाट का स्पीकर और 4000 एम एच की बैटरी है। अब इसे ऑन करते हैं और इसकी रियल परफॉर्मेंस की बात करें तो यह एक smart projector है। आप इसके होम पेज देख सकते हैं। इसमें एंड्रॉयड वर्जन 9.0 है। इसके होम पेज में यूट्यूब, नेटफ्लिक्स, WPS, Chrome जैसे प्रीलोडेड ऐप्स और screen casting, easy sharing, file browsing, settings सारी चीजें दी हुई है। चाहे तो प्ले स्टोर से ऐप्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। यह projector दूसरे लैंग्वेज के साथ-साथ हिंदी लैंग्वेज को भी सपोर्ट करता है। अभी तक जितने भी projector देखे हैं, पहली बार इस projector में हिंदी लैंग्वेज का सपोर्ट देखने को मिलता है। कई सारे projector हैं जिसमें मेड इन इंडिया लिखा तो होता है लेकिन हिंदी लैंग्वेज का सपोर्ट नहीं मिलता, जबकि यह मेड इन चाइना होते हुए भी हिंदी लैंग्वेज को सपोर्ट करता है। यह अपडेट काफी अच्छा लगा और उम्मीद है आगे भी दूसरे projector में हिंदी लैंग्वेज का सपोर्ट देखने को मिले। दो जीबी रैम के कारण ब्राउजिंग स्पीड बहुत अच्छी है। सोलह जीबी इंटरनल स्टोरेज भी मिल जाती है। Picture Quality की बात करें तो इसमें कंट्रास्ट रेशियो one thousand is to one, two hundred ANSI lumens का ब्राइटनेस, कलर गैमेट 120% NTSC है। इन सब के कारण अच्छी कंट्रास्ट के साथ इमेज में अच्छी ब्लैक मिल जाती है और इमेज में वाइब्रेंट कलर देखने को मिलता है। इमेज एकदम क्लियर और क्रिस्प है और पूरा इमेज ब्लर फ्री दिखाई देता है। भले ही ब्राइटनेस ज्यादा नहीं है लेकिन लाइट की यूनिफॉर्मिटी बहुत बढ़िया है। पूरी इमेज में बराबर ब्राइटनेस दिखाई देता है, बढ़िया क्लैरिटी और eight five four into four eighty P native resolution के कारण एक एक पिक्सल्स को देख सकते हैं। इनके कारण भले ही एच डी या फुल एच डी वाली डिटेल्स न मिले लेकिन 480p के हिसाब से बेस्ट Picture Quality मिलती है। इमेज को दूर से देखने पर कम रिजोल्यूशन का पता नहीं चलता। DLP projector की Picture Quality अलग ही क्वालिटी की मिलती है। इस projector से सबसे छोटा सिर्फ 2 इंच का इमेज प्रोजेक्ट कर सकते हैं और सबसे बड़ा 300 इंच का इमेज प्रोजेक्ट कर सकते हैं और ज़रूरत के अनुसार अंधेरे में या कम रोशनी में इसे यूज़ कर सकते हैं। परफेक्ट पिक्चर प्रोजेक्ट करने के लिए इस projector में ऑटो कीस्टोन करेक्शन है जो इफेक्टिवली काम करता है और हॉरिजॉन्टल ऑटो कीस्टोन करेक्ट हो जाता है। इसमें 4D image correction feature भी है। यह एक Portable projector है और आसानी से हैंडल कर सकते हैं। दीवार, स्क्रीन, फ्लोर, छत कहीं भी इमेज प्रोजेक्ट कर सकते हैं। ऐसे में 4D keystone correction feature सही इमेज प्रोजेक्ट करने के लिए काम का फीचर है।
इस projector में कोई इमेज सेटिंग या कोई पिक्चर मोड नहीं है, सिर्फ डिफ़ॉल्ट मोड है, लेकिन इसकी ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। video performance की बात करें तो projector बहुत सारे ऑडियो वीडियो फॉर्मेट को प्ले कर लेता है, अच्छी तरह से वीडियो स्ट्रीमिंग करता है। यह projector maximum 1080p full HD video को सपोर्ट करता है। 60 FPS video को भी बहुत अच्छे से स्मूथली प्ले करता है। कई प्रोजेक्टर्स देखे हैं जो 60 FPS video को स्मूथली प्ले नहीं कर पाता, जबकि यह छोटा सा Blitzwolf BW-VT1 projector 60 FPS video को स्मूथली प्ले करता है। YouTube और अन्य ऐप्स से वीडियो स्ट्रीमिंग बहुत अच्छे से कर लेता है, लेकिन दोस्तों 4K resolution वाली वीडियो को सपोर्ट नहीं करता। मैक्सिमम 1080p full HD तक सपोर्ट करता है। वैसे वीडियो रिजोल्यूशन 480p का रहे या 180p, इस projector में इमेज 480p resolution का ही दिखेगा। इस projector में मोबाइल फ़ोन से वायरलेस कनेक्ट करने के लिए iMirror AirPlay, e share, WiFi display जैसे ऐप्स Features हैं जो काफ़ी यूजफुल है तब जब अपने फ़ोन के कंटेंट सीधे बड़ी स्क्रीन में देखना चाहते हैं।
लेकिन कभी कभी डिले होता है और अटक भी जाता है।
यह projector dual band wifi 2.4 gigahertz और 5 गीगाहर्ट्ज दोनों को सपोर्ट करता है, इसलिए हाई स्पीड इंटरनेट से आसानी से कनेक्ट हो जाता है। इसमें ब्लूटूथ वर्जन 4.0 है जो कि पुराना वर्जन है, फिर भी ऑडियो स्ट्रीमिंग, फ़ाइल ट्रांसफ़र के लिए यूजफुल है। इसमें ज़रूरी पोर्ट्स है जिनसे आसानी से कनेक्ट हो जाते हैं। इसका HDMI port HDMI ARC को सपोर्ट नहीं करता है, तो HDMI से होम थिएटर सिस्टम को कनेक्ट नहीं कर सकते, लेकिन Android box, Fire TV stick connect कर सकते हैं। Projector के टॉप सरफेस में टच इनपुट पैनल दिए हैं जिनसे कंट्रोल करना बहुत आसान है। साथ में रिमोट कंट्रोलर भी मिलता है जिसमें जरूरी कंट्रोल के अलावा स्क्रीन कास्टिंग के लिए डायरेक्ट बटन दिए हैं। फिर भी टच इनपुट से कंट्रोल करना ज़्यादा आसान है, जबकि रिमोट से थोड़ी परेशानी होती है। बेहतर होगा टच इनपुट को ही यूज़ करें। इस projector में 4000 mAh की बैटरी भी है जो मैक्सिमम डेढ़ घंटे तक बैकअप देती है, लेकिन बैकअप डिपेंड करता है projector के यूसेज और प्ले होने वाले कंटेंट पर। इस projector को जब भी यूज़ करते हैं, ऑन होने के थोड़ी देर बाद काफ़ी गर्म हो जाता है। यह तब होता है जब इसकी एयर वेंट वाली फैन की स्पीड कम हो। फैन की स्पीड मैक्सिमम में रखें तो हीट कम होता है, लेकिन ऐसे में बैटरी बैकअप बहुत कम मिलती है। इन सब के अलावा इसका चार्जिंग पोर्ट 7.4 वोल्ट का पिन टाइप पोर्ट है, अगर यह इनपुट पोर्ट टाइप सी या माइक्रो यूएसबी पोर्ट होता तब इसे पावर बैंक से भी पावर इनपुट दे पाते, तब यह और भी ज्यादा पोर्टेबल होता। इसके लेंस को प्रोटेक्ट करने के लिए कोई लेंस कवर नहीं दिए हैं। इस projector के बारे में यह एडवर्टाइज किया गया है कि इसे इमरजेंसी पावर बैंक के रूप में यूज किया जा सकता है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं है। जब projector ऑन हो तभी पावर बैंक के रूप में यूज किया जा सकता है। मतलब यह एक चार्जिंग एडाप्टर की तरह काम करता है, न कि पावर बैंक की तरह। इन छोटी कमियों को इग्नोर किया जाए तो ओवरऑल यह Portable projector सोलह हजार रुपए के प्राइस रेंज में बेस्ट ऑप्शन है और इसका परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है। बस रिजोल्यूशन और ब्राइटनेस से कंप्रोमाइज करना पड़ेगा। बैटरी बैकअप भी एवरेज ही है और इमेज सेटिंग भी देखने को नहीं मिलता। दोस्तों, यह तो था इसका यूट्यूबर होने के नाते एक रिव्यू। इस projector के बारे में मेरा पर्सनल व्यू यही है कि इस projector के प्राइस रेंज में एक बढ़िया native full H D one zero eight zero P L C D projector भी मिल जाएगा, जिसमें अच्छी डिटेल्स के साथ फुल एचडी वाली Picture Quality मिल जाएगी। बहुत सारी Connectivity ऑप्शंस, साउंड Quality और स्मार्ट Features मिल जाएंगे, जो इस Blitzwolf BW-VT1 portable DLP projector से बेहतर ही लगेगा। तो फिर इस projector को क्यों चुने और किन मामलों में यह Portable DLP projector लेने लायक है? तो इस projector का सबसे बड़ा एडवांटेज है इसकी पोर्टेबिलिटी। यह एक Portable projector है, इसी कारण अच्छी Picture Quality के लिए डीएलपी चिप, बैकअप के लिए बैटरी, छोटा साइज करने के लिए लिमिटेड Connectivity पोर्ट है और इस एंड्रॉइड बेस्ड smart projector में दो GB RAM, सोलह GB internal memory, screen casting, wireless connectivity के रूप में Bluetooth, dual band WiFi, streaming apps हैं। तो इसका परफॉर्मेंस भी बेहतरीन है। आपको एक्सटर्नल एंड्रॉइड बॉक्स या फायर टीवी स्टिक की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ऐसे Features बीस हजार रुपए तक के एलसीडी फुल एचडी projector में भी नहीं मिलता। बस रिजोल्यूशन और ब्राइटनेस कम है। फिर भी दोस्तों 480p रिजोल्यूशन एक Portable projector के लिए ठीक है। अगर इमेज को दूर से देखें तब कम रिजोल्यूशन का पता ही नहीं चलता, और अगर अंधेरा हो या अच्छी क्वालिटी का स्क्रीन हो तब ब्राइटनेस भी पर्याप्त ही लगेगा। लेकिन यह जरूर ध्यान में रखें कि इस projector को इसी प्राइस रेंज के किसी नेटिव फुल एचडी projector के अदर ऑप्शन न समझें, यह अलग ही कैटेगरी का projector है। तो ओवरऑल यह projector मुझे काफी अच्छा लगा। इस projector का यूज अपने हिसाब से एंटरटेनमेंट, एजुकेशन, प्रोफेशनल वर्क सभी के लिए कर सकते हैं। इस projector को किसी एक जगह फिक्स रखने की जरूरत नहीं है, कहीं भी जैसा भी यूज करें कर सकते हैं,
इंडोर या आउटडोर जैसा भी।
इन सब के कारण यह projector मेरे हिसाब से एक वैल्यू फॉर मनी product है। उम्मीद है यह projector आपको पसंद आया होगा। अगर यह वीडियो भी पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।